ये चीज़ ही ऐसी है जो चल सकती नहीं है। मैं बिल्कुल समझता हूँ सेक्सुअलिटी होती है, सेक्सुअल नीड्स होती हैं, पर वो आपकी पूरी ज़िंदगी का, आपके पूरे व्यक्तित्व का एक छोटा सा तो हिस्सा है। पिक्चरों में कहीं बताते हैं कि आप तो सीट पे बैठ करके पेशाब करोगे और वो खड़े होके करता है और फव्वारा मारता है। और हर क्या, हर सफल पुरुष के सर पे एक नारी होती है, हर नारी सफल के पुरुष के नीचे एक पुरुष होता है। ये सब ये कभी फिल्मों में नहीं दिखाते ना कि रजाई के अंदर घुस के भड़बड़ा के अब झेलो।
बट पेरेंट्स जो हैं मतलब उनका जो है थोड़ा सा।
उनका यही है।
नमस्ते आचार्य जी। सो मैं बहुत पेन और डिस्ट्रेस में थी कुछ दिनों से, and finding you here today has given me a lot of relief. So first of all thank you. Secondly, जो मेरा क्वेश्चन है वो आपने पार्शली इसमें आंसर कर दिया है, but my question is opposite to what the gentleman just asked. So वो कह रहे थे कि uh, क्या अगर हम एक गलत इंसान के साथ फंस जाएं, मुझे ऐसा लगता है इन माई रिलेशनशिप्स मैं ही वो गलत इंसान होती हूँ most of the times, because uh, मैंने ये नोटिस किया है कि जिस मोमेंट से मैं किसी के साथ आइडेंटिफाई करने लगती हूँ, स्पेसिफिकली इन रोमांटिक रिलेशनशिप्स, या मैं किसी को अपना या मेरा समझने लगूँ, I feel I start getting crippled, और साथ में I think दूसरे इंसान को भी आफ्टर अ पॉइंट मैं एक इंसान की तरह नहीं देख सकती, वो मेरे लिए एक फर्नीचर या कमोडिटी बन जाता है। एंड उसमें मुझे दिखता है कि uh, मुझे तो बहुत दुख होता ही है इसमें, बट दूसरा इंसान भी उसमें you know participate करता है। तो when I try to reason with this, my mind tells me कि अदरवाइज मैं पीसफुल हूँ काफ़ी अपने दूसरे रिलेशनशिप्स में, मैं बहुत ज़्यादा आइडेंटिफाई भी नहीं करती और मैं हेल्प भी कर पाती हूँ लोगों को इन देयर इश्यूज। तो one side of my mind tells me that अगर ये एक रीज़न है टू माई मिजरी, और if I feel that I am being crippled, जैसे आपने वो बात की that man couldn't walk, I find myself almost in that state. तो मुझे लगता है maintain a distance if I know that this is what is troubling you. But I feel there is an internal conflict going on in my mind continuously. Uh, एक हिस्सा ये भी कहता है कि ये तुम्हारा डर है जिसके वजह से तुम दूरी बनाना चाहती हो ताकि बाद में तुम्हें ही तकलीफ ना हो। And then uh, the other side also says, uh, so I understand कि forget it, leave, leave it, it is not that important. The other mind also says कि uh, तुम्हारा स्पिरिचुअल प्रोग्रेस हो ही नहीं रहा है if you, you know, even if in one particular relationship you are exhibiting such a behavior. And I feel ये कांस्टेंट कॉन्फ्लिक्ट रहता है and I feel a lack of self-esteem, meaning मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपने आप को लोकेट ही नहीं कर पा रही हूँ, like I end up being a mental wreck in other words.
ये, ये जो लोअरिंग ऑफ सेल्फ एस्टीम है, ये जो पूरी सफरिंग है, ये बहुत हद तक इस नोशन से आ रही है कि रिलेशनशिप ज़रूरी है। अब जो मैं बात बोलने जा रहा हूँ वो बहुत लोगों को बुरी लग सकती है या अजीब लग सकती है, पर समझिएगा, ये जो मैन वुमन वाला होता है ना, ये चीज़ ही ऐसी है जो चल सकती नहीं है। प्रकृति ने स्त्री पुरुष बनाए ही ऐसे हैं कि वो एक दूसरे की ओर सेक्सुअल कारणों से प्रजनन के लिए आकर्षित होते हैं। हम्म? कुछ बहुत विरल अपवादों को, रेयर एक्सेप्शंस को छोड़ दो तो। तो या तो ऐसा होता कि जंगल जैसी ईमानदारी होती हम में कि स्त्री या पुरुष है, उनमें आकर्षण हुआ ही सेक्स के लिए, तो गए सेक्स कर लिया और बात खत्म। पर वो तो होता नहीं है। वो जो सेक्सुअल अट्रैक्शन होता है उसको एक सोशल सैंक्शन हम दे देते हैं। वो सोशल सैंक्शन यही नहीं है कि वो पति पत्नी हो गए, प्रेमी प्रेमिका भी एक सोशल रिलेशनशिप ही है, ठीक है ना। हम बच्चे होते हैं, हमें बताया गया होता है, आपने ना रोमांटिक मामला, बच्चे होते हो आपको तभी से फिल्मों में और दुनिया भर में ये हो जाता है कि रोमांस तो बहुत बड़ी बात है। तो अब आप वो एक रिश्ता बनाते हो, वो रिश्ता है ही पाखंड की बुनियाद पर, क्योंकि है वो मूलतः सेक्सुअल रिश्ता, पर उसमें आप अभिनय ऐसा करना चाहते हो, इच्छा ऐसी रखना चाहते हो जैसे कि वो एक सहज और स्वाभाविक और आत्मिक रिश्ता हो प्रेम का। है वो उस रिश्ते में कुछ ऐसा नहीं कि मूलतः कुछ खराबी है, खराबी रिश्ते में नहीं होती ना, खराबी सामाजिक पाखंड में होती है। आप ये मान लो कि रिश्ता है ही मूलतः सेक्सुअल, तो फिर ये जो पूरा न्यूरोसिस है रिलेशनशिप्स में, ये समाप्त हो जाएगा।
भाई खाना खाने के लिए होता है, जानवर होता है खाना खाता है, इंसान भी खाना खाता है। आप खाना खा रहे हो उसमें कहीं कोई मेंटल डिसऑर्डर नहीं होने वाला, पर खाने की आप पूजा करना शुरू कर दो वगैरह वगैरह, और खाने के साथ और कई चीज़ें जोड़ दो, उम्मीदें जोड़ दो, तो फिर ज़रूर रिलेशनशिप ट्रबल शुरू हो जाएगी। क्योंकि अब वो रिश्ता बन गया है जो हो ही नहीं सकता। खाने के साथ तो एक ही रिश्ता हो सकता है, खा लो। ये बात बहुत लोगों को चुभ रही होगी, वो कहेंगे ये क्या बोल रहे हैं, पर जो मैं बोल रहा हूँ देखो ईमानदारी से देखोगे तो बात तो वही है। अब इसमें सेविंग ग्रेस क्या है? वो ये है कि गनीमत है कि सेक्सुअलिटी को हमारे व्यक्तित्व का बहुत बड़ा हिस्सा होना ज़रूरी नहीं है। तो आपके लिए कोई बहुत आवश्यक नहीं है कि आप जाके किसी पुरुष पे टंग जाएं, किसी पुरुष के लिए बहुत ज़रूरी नहीं है कि वो जाके किसी स्त्री पे टंग जाए, क्योंकि टंगना टंगाना होता तो दोनों ओर से दुख का ही कारण है। लेकिन हमें बता दिया गया है कि अगर ये टंगना टंगाना नहीं चल रहा तो आपकी ज़िंदगी से कोई बहुत ज़बरदस्त चीज़ मिसिंग है, तो हमें हो जाता है फोमो। तीन चौथाई पिक्चरें इसी बात पे बन रही हैं, man chases woman, woman kicks man, and then comes the baby, and then they live happily. ये भारत नहीं, उधर भी यही हो रहा है, उधर थोड़ा कम है, इधर ज़्यादा है एकदम। यहाँ पे पिछहत्तर नहीं पचानवे प्रतिशत यही है, उधर पिछहत्तर होगा हॉलीवुड वगैरह में, पर चल तो यही रहा है। ये क्यों चले? आपको इतनी क्या ज़रूरत पड़ गई है एक मैन की? मैं बिल्कुल समझता हूँ सेक्सुअलिटी होती है, सेक्सुअल नीड्स होती हैं, पर वो आपकी पूरी ज़िंदगी का, आपके पूरे व्यक्तित्व का एक छोटा सा तो हिस्सा है। Learn to deal with that, learn to manage that. और उसका मैनेजमेंट कहीं छोटी समस्या है, बजाय इसके कि आपने ज़िंदगी भर के लिए कोई पुरुष टांग लिया है, वो बहुत भारी समस्या है। एक मुहावरा चलता है कि मॉन्की ऑन द बैक, उसमें हम आमतौर पे सोचते हैं कि baby monkey on the back है। How about a chimpanzee on your back? How about a bloody 400 KG gorilla on your back? और आप लेके फिर रहे और फिर कहते हो न्यूरोसिस हो गया, ये हो गया, वो हो गया। काहे को उसको लादना है?
और उसकी ओर से भी ऐसा नहीं कि कोई बहुत उसे सुख है, वो भी यही कह रहा है कि ये इसको लेके फिर रहे हैं। ये जो ये जो गड़बड़ है ना, ना स्त्री में है ना पुरुष में है, गड़बड़ इस कंपल्सिव रिलेशनशिप में है कि रिश्ता तो होना ही चाहिए। अगर तुम पुरुष हो तो तुम्हारी ज़िंदगी में एक स्त्री होनी चाहिए, नहीं तो तुम्हारी ज़िंदगी अधूरी है। कैसे अधूरी है भाई, बताओ कैसे अधूरी है? गाली गलौज नहीं होती इसलिए अधूरी है, चप्पल नहीं खाते इसलिए अधूरी है, अपमानित नहीं होते इसलिए अधूरी है। कैसे अधूरी है अगर तुम्हारी ज़िंदगी में कोई स्त्री नहीं है तो बताओ? बात बात पे जवाब नहीं देना पड़ता, अकाउंटेबिलिटी आंसरेबिलिटी नहीं है इसलिए अधूरी है। हर छठे आठवें महीने परेशान नहीं होना पड़ता कि कहीं अनवांटेड प्रेगनेंसी तो नहीं आ गई इसलिए अधूरी है। या इसलिए हैरान नहीं होना पड़ता कि प्रेग्नेंट क्यों नहीं हो रही इसलिए अधूरी है। या उसके माँ बाप नहीं झेलने पड़ते इसलिए अधूरी है। साली जीजा जी जीजा नहीं करती इसलिए अधूरी है। क्या क्यों अधूरी है जिंदगी? तो यही बात मैं स्त्रियों से पूछ रहा हूं, काहे से अधूरी कैसे हो गई ये बता दो ना, क्या मिल रहा है? अपनी जिंदगी में रहो, खाओ पियो मस्त रहो, इंसान हो, इंसान इवोल्यूशन के उस उस पायदान पर पहुंच गया है जहां आपके लिए जीने के लिए बहुत सारी वाजिब माकूल और ऊंची वजहें हैं, उन वजहों में जियो ना। या घर में कोई पुरुष हो और उसकी चड्ढी साफ कर रहे हो, यही बहुत भारी आपके लिए बात है। और पुरुष कैसे होते हैं ये तो मैं जानता हूं, तो हॉस्टल में रहा हूं जिंदगी में, वो तो टॉयलेट में फ्लश भी ना करे। और महिलाओं का जो सिस्टम होता है वो एक ओपन सिस्टम होता है, वहां पे इन्फेक्शन भी हो सकता है, बहुत अलग अलग होता है दोनों का व्यवस्था। और वो वहां पर जा करके गंदगी करके आ गया, वो खड़े होकर के पेशाब करता है, वो तो वहां पे बिल्कुल उसने पिचकारी की तरह स्प्रे कर दिया है, और दिन में तीन बार आप जा करके उसकी सफाई कर रहे हो, नहीं तो आपको इन्फेक्शन लग जाएगा। ये जिंदगी में हो तभी आपको लगता है कि जिंदगी अब कितनी फल फूल रही है और कितनी पूर्ण है। पिक्चरों में कहीं बताते हैं कि आप तो सीट पे बैठ करके पेशाब करोगे और वो खड़े होके करता है और फव्वारा मारता है, और उसका फव्वारा आपको साफ करना पड़ेगा, और ना साफ करो तो जाके उससे लड़ो कि तू फिर वहां पे जाकर के। ये दिखाते कभी पिक्चरों में, पर रिलेशनशिप में ये एक मुद्दा होता है।
पिक्चरों में तो दिखाते गले मिल रहे हैं तो ऐसे वहाँ पे हवा बह रही है और गले मिलो तो बदबू और आए। भारत जैसा देश, यहाँ पर धूल धक्कड़ और लोगों की हाइजीन, मिलो जाके गले। किसी दिन वो भूल गया और डिओड्रेंट लगाना, तो सुअरों की कद्र बढ़ जाएगी आपकी नजर में। लेकिन अभिनय ऐसा करना है कि जीवन में पुरुष आ गया माने बाहर आ गई, बाहर क्या आ गई। और यही पुरुषों का ये देखो ये लाया हूँ। कुछ अनुभवी लोगों से बातचीत किया करो, माँ बाप से ही सही, माँ बाप को पकड़ के थोड़ा किनारे में ले जाके बोला करो, अंदर की बात बता दो। वो अंदर की बात बताएँगे ना कि रिश्ते का मतलब क्या होता है। और जो रोमांटिक्स है उनसे ज़रा बचो, जो कहते हैं कि ही इज़ माई सपोर्ट और इसके बिना कुछ नहीं होगा, और हर क्या हर सफल पुरुष के सर पे एक नारी होती है, हर नारी सफल के पुरुष के नीचे एक पुरुष होता है, ये सब ये सब बचा करो। ये सब फिल्मी मुहावरे हैं, ऐसे नहीं होता। लेकिन एक भावना भर दी गई है कि आपकी ज़िंदगी पूरी ही नहीं है अगर उसमें आप रिलेशनशिप, रिलेशनशिप, अरे रिलेशनशिप बनाने के लिए इस ब्रह्मांड में कितना कुछ है। अपने दायरे में से एक हम उम्र आप विपरीत लिंगी को उठा लाए हो, उसी से रिलेशनशिप बनेगी। वो भी ऐसे ही कोई कैसे होते हैं लोग, जानते नहीं हो लोग कैसे होते हैं, लोग भद्दे होते हैं। People are just ugly, most of them, beauty is a rarity. मैं इसकी बात नहीं कर रहा थोबड़े की। तो अगर सौ में से एक आदमी ही होता है जो सचमुच खूबसूरत होता है, तो मतलब निन्यानवे लोग किससे रिश्ता बना रहे हैं? अगलीनेस से। तो इससे अच्छा ये नहीं है कि अकेले रह जाओ। क्या करोगे जिंदगी में अगलीनेस को बुला करके, वो भी उसके साथ एक फॉर्मल लीगल सोशल रिलीजियस गठबंधन करके। दो दुर्दशाएँ होती हैं, एक जिनके पास है, एक जिसके पास नहीं है, और तय करना मुश्किल होता है कि ज्यादा कौन रो रहा है। और कई तो ऐसे सूरमा होते हैं, वो इन दोनों ही दुर्दशाओं से गुजर चुके होते हैं और तब भी नहीं सुधर रहे होते।
जोड़ीबाजी के लिए थोड़ी पैदा हुए हैं हम। जीवन का उद्देश्य क्या है? जोड़ा बनाना। आप इसलिए पैदा हुए हो कि आप जोड़े में नजर आओ। तो जो मृतकों की तस्वीरें होती हैं जिन पे फूल चढ़ाते हो, वो भी जोड़े में होनी चाहिए हमेशा। हमने तो मरा हुआ हमेशा अकेला देखा है। अगर जोड़ेबाजी के लिए पैदा हुए होते तो फूल भी जोड़े पर ही चढ़ रहे होते। जोड़े पे तो फूल चढ़ते देखे नहीं। जूते होते हैं जोड़े में, मोजे भी होते हैं जोड़े में, और महंगी चीजें भी कभी जोड़ों में नहीं मिलती। ये तो आप करोगे नहीं कि गए हो घर खरीदने तो एक के साथ एक मुफ्त, कच्छा खरीदने जाओ तो वहाँ होता है लो एक के साथ एक ले जाओ। सस्ती चीज ही पाई जाती है ऐसे फालतू कृत्रिम जोड़ों में। कभी हुआ गाड़ी खरीदने गए तो गाड़ी एक खरीदी, बोला ये साथ में इसकी मिसेज, इसको भी ले जाओ, इनकी जोड़ी है अजर अमर सात जन्म की। भीतर से ये कॉन्सेप्ट एकदम निकाल दीजिए कि जोड़ेबाजी आवश्यक है। अरे हो गया तो हो गया, और नहीं हुआ तो नहीं हुआ। कोई मिल गया तो ठीक, नहीं तो जिंदगी में करने के लिए बहुत बेहतरीन और अच्छे और ऊंचे काम है साहब। जिंदगी सार्थक है हमारी, हम नहीं कलप रहे कि जिंदगी में कोई घुसे अपने हूर और नूर के रंग बिखेरने के लिए, नहीं चाहिए, ठीक है। और महिला हो आप, पहले महिलाएं इसलिए भी कलपती थीं पुरुष के लिए, हाँ, कि साथी से ज्यादा उन्हें सहारा चाहिए होता था। आज आपको सहारे की क्या जरूरत है? शिक्षित हो, सक्षम हो, करना क्या है पुरुष का? मैं नहीं कह रहा हूं कि अनिवार्य रूप से पुरुषों को भगा दो जिंदगी से, मैं कह रहा हूं कल्पना छोड़ दो, सही राह चलो। सही राह चलते चलते कोई मिल गया रास्ते में हम सफर, बहुत अच्छी बात है, और नहीं मिला तो नहीं मिला, हम तब भी खुश हैं। कंपल्जन मत बनाओ, रो मत कि मजबूरी में जब भी जोड़ेबाजी का खेलोगे तो कोई ना कोई गलत आदमी उठा लाओगे। मजबूरी में तो जो भी शॉपिंग करते हो देखा कैसी होती है। अब मजबूरी में जाके शॉपिंग में उसको उठा लाए, वो क्या सा अजीब सा डिस्काउंटेड माल, रिजेक्टेड पीस, प्रकृति की फैक्ट्री का।
इसीलिए तो चीप मिल रहा था सेल पर, खट से उसको ले आए, फिर कह रहे हो ये तो बहुत गंदा पातता है, तभी तो अभी तक बिका नहीं था, खट से मिल गया। ये कभी फिल्मों में नहीं दिखाते ना कि रजाई के अंदर घुस के भड़बड़ा के अब झेलो, निकल आया रोमांस सारा। न तो मिल्स एंड बून्स ने बताया ये, न यशराज फिल्म्स ने बताया, ये तो शाहरुख खान किसी ने बताया भी नहीं। वहां तो बताते हैं शेर की दहाड़, दहाड़ दूसरी भी होती है एक, और पुरुष दहाड़ दे तो महिलाओं को तो फिर भी कम सदमा लगेगा, क्योंकि पुरुषों के साथ ये सब जुड़ा होता है, अभद्रता कि खुले में पाद रहा है। जब आपकी सपनों की रूप की रानी, तब जो दिल छनछना के टूटता है ना, ये तो हमने पढ़ा ही नहीं था किसी भी रोमांटिक उपन्यास में। लो, खुश रहो यार, मस्त रहो, डेस्परेट होने की क्या जरूरत है। जोड़ेबाजी रूल नहीं, एक्सेप्शन होनी चाहिए। कोई एक्सेप्शनल मिल गया तो जोड़ा बनाएंगे, नहीं तो अकेले भले। जिस चीज को एक्सेप्शन होना चाहिए हमने उसको रूल बना लिया है। उल्टी गंगा बहा रहे बिल्कुल, है ना। रूल होना चाहिए, हम अकेले बहुत संतुष्ट हैं, बहुत सार्थक जीवन जा रहा है, करने को अच्छा काम है, जीने को अच्छा जीवन है, सब बहुत अच्छा जा रहा है। एज एन एक्सेप्शन अगर कोई बहुत ही उपयुक्त सही मिल गया तो जोड़ा बना लेंगे, नहीं तो सब बढ़िया चल रहा है, पहले ही सब बढ़िया चल रहा है। चिल।
यहीं पे रुक गई ना सारी बात, देखिए आई थिंक वही उनको समझा रहा था।
I agree with what you are saying and मेरे केस में मुझे ऐसा लगता है कि मुझे क्लियरली ये चीज़ दिखती है that I am peaceful without the other person and the other person is like a baggage to me, mainly because I feel ऐसे रिलेशनशिप्स में एक साइकोलॉजिकली याद रखना पड़ता है <laughs> that I have the other with me.
हाँ और क्या।
So but मुझे लगता है इसमें बहुत सारी सोशल कंडीशनिंग भी है विच इज़ मुझे ऐसा लगता है that no I don't care what others think but but अंदर से कहीं ना कहीं वो डर भी रहता ही है बिकॉज़ uh, मेरे फ्रेंड्स कुछ कहते हैं कि you are trying to run away from what is natural then और if you don't feel that way probably you are asexual
उन फ्रेंड्स को बोलिए कि नेचुरल तो न्यूडिटी है बेटा, तुरंत सारे उतार दो कपड़े। या नेचुरल इसी में याद आता है, जो कुछ भी आपके फ्रेंड्स कर रहे हैं उसमें कुछ भी नेचुरल नहीं है। लैंग्वेज नेचुरल होती है, जंगल में लैंग्वेज चलती है। कंघा नेचुरल है, जंगल में लोग कंघी करते हैं। टूथब्रश नेचुरल है। क्या नेचुरल है? जो प्राकृतिक है उसी से तो ऊपर उठने के लिए आप जंगल से बाहर आए हो ना। तो आज कोई बोले कि ये नेचुरल है, नेचुरल बताता हूं क्या नेचुरल, तो फिर पति पत्नी का संबंध भी नहीं होता। जंगल में नेचुरल ये है कि जो मिले उसी के साथ सो जाओ। तो इन्होंने जो रिलेशनशिप बना रखी है वो तो बहुत अननेचुरल है। वन मैन वन वाइफ, वो तो बहुत अननेचुरल है। तो नेचर वगैरह की बात नहीं है, हमें प्रकृति पर नहीं चेतना पर जीना होता है। प्रकृति पे चलने वाले दिन हमने बहुत पीछे छोड़ दिए। हम भी चलते थे प्रकृति पर जब हम बंदर थे। अब बंदर हम इसीलिए नहीं है क्योंकि प्रकृति से आगे आ गए हैं।
तो ये social conditioning what do you think with time जाएगा और now that I have let you
जाए ना जाए, भाड़ में जाए,
पर वो मुझे तकलीफ
मुझे अपनी जिंदगी जीनी है। समाज अगर मूर्ख रहेगा, मरता रहेगा, तो उसके पीछे पीछे क्या मैं अपनी जिंदगी खराब कर लूं?
मैं समाज की नहीं, मेरे अंदर जो फियर है उसकी मैं बात कर रही हूँ।
आपके अंदर जो फियर है वो समाज का ही है, समाज ने ही दिया है। समाज आपको ये सब बातें न बताए कि जोड़ा बनाओ, जोड़ा बनाओ, जोड़ा बनाओ। अस्सी नब्बे प्रतिशत लोग, स्त्री भी पुरुष भी, जैसी उनकी ज़िंदगी चल रही है बहुत खुश रहेंगे। ये तो आपके दिमाग में गंदगी ठूस ठूस के भर दी जाती है कि तुम पैदा ही इसीलिए हो कि पाणी ग्रहण, समझ में ही नहीं आता। आम आदमी की ज़िंदगी में और क्या रहता है? यही तो रहता है। घर, पति, पत्नी, बच्चे, परिवार, लो हो गया जीवन का उद्धार। इसके आगे कुछ बचता है क्या? कहीं ना कहीं समाज चाहता है कि इसके आगे कुछ बचे भी नहीं। समाज मुक्ति से, आज़ादी से, मुक्त पुरुषों से, बुद्धों से, कृष्णों से बहुत घबराता है ये समाज। और कोई कृष्ण होने ना पाए, कोई बुद्ध ना होने पाए, उसके लिए सबसे अच्छा तरीका यह है कि उसको इन्हीं सब चीज़ों में फंसा दो। जा जोड़ा बना, जा अब ये कर, जा डायपर खरीद के ला, जा सुसु करा, अब जा उसका नर्सरी में एडमिशन करा, अब जा उसको रोज़ सुबह उठ उठ के स्कूल छोड़ने जा, अब तो हो लिया उसका बुद्धत्व।
फिर बासठ साल होने के बाद बुद्धत्व प्राप्त करने के बाद ही है।
हाँ, आज आ रहा था फ्लाइट में, मेरे पीछे बैठे हुए थे, वो बच्चा है, मजाल है कि दो ढाई घंटे की फ्लाइट में मैं एक मिनट सो पाया हूँ, मजाल है, और मैं कुछ कह नहीं सकता, जबकि ये अत्याचार है, ये खुला अत्याचार है। मैं क्या बोलूं, मैं उनकी सोच रहा हूं जो उसको दिन रात झेल रहे हैं। मैं तो दो घंटे में निवृत्त हो जाऊंगा और जानवर की तरह हक्का फाड़ के वो हा हा करे जा रहा है, और उनकी सोचो जो उसको दिन रात झेल रहे हैं। अब ये गीता पढ़ेंगे, अब ये बुद्ध बनेंगे, अब ये दार्शनिक बनेंगे, वैज्ञानिक बनेंगे, ये क्या बनेंगे? कुछ नहीं बनेंगे। अब ये माँ बाप बन गए हैं, अभी कुछ नहीं बनेंगे। और पुरुषों के लिए आसान रहता है, वो तो अपना लो, तुम्हारी ममता तुम्हारा प्यार, हमारी भेंट तुम करो स्वीकार, वो तो भेंट दे के चल देगा। अब आप ममता बरसाती रहो, वो निकल जाता है दफ्तर। एब्सर्ड, एब्सर्ड, कोई तुक नहीं, कोई तर्क नहीं, बस चलन, बस रुझान, एक बेहोश अनिवार्यता।
अच्छी फ़िल्में देखा करिए, इन सब चक्करों से बच जाओगे। अस्सी नब्बे प्रतिशत ये चक्कर पिक्चरों से शुरू होते हैं, हमें नहीं पता चलता वहीं से। फ़िल्में भी देखो तो जिसमें कहीं कुछ सार्थकता हो, किसी का प्रेरणास्पद जीवन दिखाया गया हो, ज़िंदगी को, चेतना को आगे बढ़ते ऊंचा उठते दिखाया गया हो, ऐसा साहित्य पढ़ो, फ़िल्में भी यही देखो, संगति भी ऐसे लोगों की करो तो बस बच्चे रहोगे। और ऐसों की संगति करोगे जो आपको बोलेंगे ओ you are not hitching up, that's unnatural, तो ऐसे मूर्खों की संगति करोगे तो फिर डिस्परेशन बढ़ेगा और कुछ नहीं होगा। हम हॉस्टल में ही किया करते थे, मिड नाइन्टीज़ की बात कर रहा हूँ, तब इंटरनेट इतना नहीं प्रचलित हुआ था, तो आप रिव्यूज़ जो है मूवीज़ के इंटरनेट पे नहीं देख सकते थे इतनी आसानी से। तो जाएं कोई पिक्चर देख के आओ, और पिक्चर ऐसी कि जैसे दिमाग में किसी ने मथनी चला दी हो, हम्म, एकदम दिमाग का दोलन कर दिया हो, इंटरवल में उठ के भागना पड़ा हो, तो वापस आके पूरे हॉस्टल में फैला देते थे, भाई कसम है ये तो तुझे देखनी पड़ेगी। ठीक है, हमारे बाद जो जाए इसको हम बोलते थे कटाना। क्या बोलते थे? कटाना। जो हमारे बाद जो जाए उसको पता चले कि कट गया। तो पहले तो सिर्फ हम दो गए थे, हमने वापस आकर के ये बताया था। अब, अब हमारे करे से पांच और पहुंच गए, तो अब पांच और आकर के हम दो के साथ खड़े हैं और कह रहे हैं जब तक पूरे बैच को कि हम बर्बाद हुए हैं तो तुम्हें बर्बाद करके छोड़ेंगे, तुम ही कैसे बच जाओगे। ये सच्चे यार की निशानी होती है। हम बर्बाद हुए तो तुझे बर्बाद करके मानेंगे। तो वही सब लगे रहते हैं, तू नहीं कर रही, तू भी करना। तभी तो इतना नाचते हैं यार जब शादी होती है, आप समझे ही नहीं क्यों नाच रहे हो। वो कह रहे कटा तो काटेंगे, हम अकेले काहे बर्बाद हो।
सर इसी में आगे अवलोकन था कि बहुत बचपन से सुनते आए हैं मिजरी लव्स कंपनी, सो वही चीज़ दिखाई देती है यहाँ पे।
और इसीलिए ये समाज बहुत चिढ़ता है, बहुत खुंदक खाता है ऐसों से जो बच निकले। सोचो कितनी चिढ़ लगेगी, ये कैसे बच गया। ये सब मैं अतिशयोक्ति कर रहा हूं, ठीक है, इसमें बहुत सारे एक्सेप्शंस होंगे, अपवाद होंगे, वो सब ठीक है, पर फिर भी जिस तरफ को इशारा कर रहा हूं वो समझिए। मैं एक एक बात जो बोल रहा हूं उसमें कुछ एक्सेप्शंस निकल सकते हैं निश्चित रूप से, लेकिन जो जनरल ड्रिफ्ट है, जो मोटा मोटा जो बात कही जा रही है उसको समझिए। आप देखते नहीं हो, एक अनमैरिड आदमी हो, एक अनमैरिड आदमी दस लोगों के बीच बैठा हुआ, वो दस लोग असहज से होने लग जाते हैं। क्यों हो रहे हो भाई? तुम्हें तो मिल गया ना, जो मिला है रखो अपने पास। मुझे मैरिज से कोई समस्या नहीं, कर लो, दो बार पांच बार कर लो। मैं बस ये बोल रहा हूं कि डेस्परेशन में और दबाव में और बेहोशी में जो भी काम किया जाएगा वो गलत होगा। तो शादी वगैरह भी करनी है तो ज़रा कम दबाव में करो और ज़्यादा होश में करो।
सर अभी आपने वो जो बात बोली थी एयर मतलब वो फ़्लाइट में जो बच्चा था मतलब वो पेरेंट्स को परेशान कर रहा था या बट मतलब आई थिंक मतलब it is the other way round. वो बच्चा जो है मतलब जब फ़्लाइट में जो है वो ऊपर जो है इतना ज़्यादा प्रेशर कम हो जाता है उसके कान में जो है बहुत ही ज़्यादा मतलब वो बच्चा जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो रहा होता है। और मतलब मैं तो आप तो शायद अभी दो घंटे की फ़्लाइट होगी आपकी, मैं अभी पंद्रह दिन पहले ही मैं लंदन से आई हूँ और मेरे पास में जो है एक दो महीने की बच्ची को लेके एक अ, मतलब सिंगल मतलब नॉट मतलब उनके हस्बैंड हैं बट वो अकेली आ रही थी, वो फ़्लाइट से अकेले ट्रैवल कर रही थी। तो I have like seen that pain कि मतलब वो बच्ची जो है वो इतनी परेशान हो रही थी पूरा टाइम फ़्लाइट में, मतलब वो उसको मतलब थोड़ा सा पैरासीटामोल वगैरह दे के उसको थोड़ा सा सुलाया गया था तो वो थोड़ा सा सो रही थी अदरवाइज़ बट वो बच्ची जो है मतलब उसकी जो वेदना है शायद वो मतलब हम तो मतलब उसको we can't even feel it, मतलब वो बच्ची रो रही है हम कुछ कर भी नहीं पाएंगे उसमें।
तो बैड सिचुएशन क्यों क्रिएट करी गई है सिचुएशन? किसका भला हो रहा है इसमें? क्यों करी गई है?
क्यों? आप अगर कह रहे हो बच्ची को दर्द हो रहा है, बच्ची को परेशानी हो रही है, पूरे प्लेन को परेशानी हो रही है, बच्ची ने क्या गड़बड़ करी थी कि उसको ये परेशानी झेलनी पड़ रही है? प्लेन के डेढ़ सौ लोगों ने क्या अपराध करा था कि उनको ये झेलना पड़ रहा है? क्यों करा ये? सिर्फ इसलिए कि करना होता है। अट्ठाईस की हो गई है तू, अभी भी नहीं करेगी तो कब करेगी, चल कर, तो उसने कर दिया। उसे ना अपना कुछ पता ना जिंदगी का कुछ पता, उसने जल्दी से बस कर दिया।
और सर अ, मतलब वो जो है मतलब मेरी उससे बात हो रही थी तो वो मुझे बता रही थी कि उनकी जो है कुछ फ्रेंड्स हैं जो कि बच्चे नहीं करना चाह रही थी बट उनको देख के जो है वो अ, मतलब थोड़ा सा बिकॉज़ बच्चे जो हैं थोड़े सा अफेक्शनेट होते हैं तो उन्होंने भी जो है मतलब दे ऑल्सो डिसाइडेड कि नहीं वी विल नाउ मतलब हम भी अब बच्चे करेंगे। तो
बच्चे कर ले कोई, बच्चे करने में अपने आप में क्या बुराई हो सकती है? बुराई तो बेहोशी में होती है।
मतलब वही वो बेहो।
अगर पता हो आपको ठीक ठीक कि आप कौन हो, क्या करने जा रहे हो, तो आप बच्चे करिए या कुछ भी करिए, हाथी करिए, क्या फ़र्क पड़ता है? होश में आप जो भी करोगे अच्छा ही होगा, बेहोशी में आप कुछ भी करोगे वो बुरा ही होगा। तो ठीक है। आप समस्या ये है कि ज़्यादातर लोग ये सारे काम जोड़ेबाजी के भी और बच्चेबाजी के भी एकदम बेहोश होके करते हैं। कोई बीस का है, कोई बाईस का है, कोई पच्चीस का, कोई अट्ठाईस का, कोई बत्तीस का। कितनी अकल है उसको, कुछ नहीं समझ में आता उसे। क्या जिंदगी देखी है उसने, कितना उसने जिंदगी को समझने की कोशिश की है, ध्यान लगाया है, कुछ नहीं उसने आज तक जिंदगी को समझने का प्रयास भी करा, पर जल्दी से जोड़ा बना लिया, बच्चा पैदा कर दिया। अब तुम सबके लिए नर्क पैदा कर रहे हो ना। और जो जितना बेहोश होता है उसमें जोड़ा बनाने की टेंडेंसी उतनी ज्यादा, उतनी तीव्र होती है। ये और उल्टा है।
सर एक और क्वेश्चन, मतलब ये जो आपने अभी बात करी, ये जो कि जोड़े <laughs> बनाने वाली, अ, मतलब I can totally relate to मतलब whatever you have said, और मतलब now I have made up my mind कि हाँ I am okay, मतलब सिंगल भी, बट पेरेंट्स जो हैं वो इस बात को एक्सेप्ट ही नहीं कर पाते हैं। वो मतलब आ,
नहीं, इसमें मेकिंग अप माय माइंड भी क्यों इस बात को कहें? I am open to life, जो होगा देखा जाएगा। हमने कोई प्रण थोड़ी कर लिया है कि जीवन में कोई पुरुष आने ही नहीं देंगे। कभी आ गया तो आ गया, नहीं आया तो नहीं आया। हमारा जीवन आत्मा का उत्सव है, कैवल्य बोलते हैं उसको। एक हमारे एकाकी होने का उत्सव है हमारा जीवन। उसमें अगर कोई बढ़िया मिल गया, दोस्त यार मित्र संगी, तो हम कोई उसको जबरदस्ती लात थोड़ी मार देंगे। कोई मिल गया अच्छा तो आओ, स्वागत है। सत्संगति का तो हमेशा स्वागत होता है। कोई मिल गया ऐसा जिसको हम कह सकें कि इसके साथ संगत अच्छी चल रही है, तो जब तक अच्छी चल रही है हम चलेंगे उसके साथ, जरूर चलेंगे। हम क्यों कहें I have made up my mind that I will remain single. I am just open to life, I am pro life.
नहीं सर, मतलब मेरा आ, कहने का मतलब यही था कि मतलब I am okay anyways, but parents जो हैं मतलब उनका जो है थोड़ा सा
उनका यही है। कभी ना ऐसे किया करे, अकेले में ले आके मम्मी को, मम्मी अंदर की बात बताओ, अंदर की, फिर अंदर की बात पता चलेगी ना।
नहीं, मतलब मैंने उनको समझाने की कोशिश करी बट वो।
समझाने की ज़रूरत ही नहीं है, पहले ही सब समझते हैं। समझाने की ज़रूरत नहीं है, अंदर की बात निकलवाने की ज़रूरत है, सबको पता है।
Thank you sir.
मेरा नाम स्मृति है और मैं आचार्य जी के साथ में जनवरी से गीता सत्र कर रही हूँ और गीता सत्र करके मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि मतलब अभी तक गीता को पढ़ा था, श्लोकों का कुछ श्लोक याद थे, कंठस्थ थे, जिसका पाठ परिवार में भी किया जाता था, पर जो गीता को देखने का नज़रिया, उसके अर्थों को मतलब बिल्कुल बदल गया। आचार्य जी के साथ में जो सीख रहे हैं वो बिल्कुल ही अलग बात है। हमेशा हम जैसे आचार्य जी कहते हैं कि कर्म को नहीं देखना, कर्ता को देखना है। तो कर्म से हम लोगों को जज करते थे कि ये कर रहा है तो ये ऐसे है, ये गलत है, ये सही है। बट अब समझ में आता है कि कर्म को नहीं जज करना, कर्ता को बदलने की कोशिश करनी है। तो खुद का मेरा फोकस भी जो है वो चेंज हो गया है। मैं अपने आप को अपने आप को बदलने की कोशिश कर रही हूँ कि अपने आप को और बेटर और बेटर होती जाऊँ और बेटर करती जाऊँ। और जैसे एनिमल्स हैं, अब ये नहीं लगता कि उनमें और हम में कुछ फ़र्क है। उनको देखने का, उनके लिए एक इनफैक्ट रिस्पेक्ट या उनके लिए भी अपने जैसा लेवल फील होता है कि वो भी हमारी तरह ही हैं। चेंजेस आ रहे हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि लोगों को भी जुड़ना चाहिए गीता से, क्योंकि आप अपने एनवायरनमेंट से और ज़्यादा बेटर करने के लिए सोचोगे, अपने खाली अपने बारे में नहीं सोचोगे, अपने आप को और सोचोगे कि मैं और बेटर कर सकूँ और दूसरों को भी आप बेटर ह्यूमन बीइंग समझ पाओगे, उनके लिए और बेटर कुछ कर पाओगे। अपने आप को खाली भरने की कोशिश नहीं करोगे, दूसरों के बारे में भी सोचोगे। Thank you.